Welcome back to my YouTube channel DSR tutorial. Last lecture में हमने पढ़ा था oogenesis के बारे में, oogenesis की प्रोसेस कैसे होती है, सारा कुछ हम जान चुके थे फीमेल्स में। उसी से रिलेटेड एक और टॉपिक है विटेलोजेनेसिस। इस विटेलोजेनेसिस के टॉपिक में हम पढ़ेंगे कि योक की फॉर्मेशन कैसे होती है। ये प्रोसेस वही है oogenesis में ही, बीच में जो एक प्रोफेज की स्टेज आती है जहाँ पर एग की फॉर्मेशन अरेस्ट हो जाती है। आपको बताया था मैंने, जो माइटोसिस के बाद मियोसिस की प्रोसेस आई थी और उसमें भी प्रोफेज में डिप्लोटीन स्टेज में एग अरेस्ट हो जाता है, उसी टाइम पर योक की फॉर्मेशन होती है। तो विटेलोजेनेसिस के बारे में जानेंगे। तो विटेलोजेनेसिस क्या है? Vitellogenesis is the process of synthesis and accumulation of yolk in the oocyte during the growth phase of oogenesis. Oogenesis की कौन सी फेज थी? ग्रोथ फेज थी। तो इसमें क्या होता है, योक की फॉर्मेशन होती है और फिर उसको store करके रखा जाता है, यानी एक्यूमुलेशन होता है उसका। तो उसको क्या बोलते हैं? विटेलोजेनेसिस। तो सबसे पहले जान लेते हैं योक क्या होता है। सभी जानते हैं इसके बारे में, तो इसके बारे में बताने कोई खास बात नहीं है। एग के अंदर जो येलो कलर का मटेरियल रहता है वो योक कहलाता है। ठीक है, तो इसी फॉर्मेशन कैसे होती है उसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे। तो प्रोसेस जो है हम जानते हैं कहाँ पर होती है, ये डिप्लोटीन स्टेज में, वो भी प्रोफेज फर्स्ट की मियोटिक में। तो ये हमें पता है। ये जो प्रोसेस जो है वो पहली बात तो ओवरीज में होती है। ओवरीज में भी ये कहाँ पर होती है? ये प्रोसेस चलती है प्रोफेज फर्स्ट में, जब एग की फॉर्मेशन अरेस्ट हो जाती है, जहाँ पर oocyte की जो फॉर्मेशन हो रही होती है, oocyte में भी कौन सी oocyte? Primary oocyte. Primary oocyte जो बना था वो अरेस्ट हो जाता है, सेकेंडरी oocyte में नहीं पहुंच पाता है, वहाँ पर ये प्रोसेस होती है योक की फॉर्मेशन की। तो योक में क्या क्या कंपोनेंट्स होते हैं मेजर, वो जान लेते हैं। एक तो प्रोटीन्स होते हैं मेजर कंपोनेंट्स, और दूसरा लिपिड्स यानी फॉस्फोलिपिड्स, और कुछ फैट्स, न्यूट्रल फैट्स। इसके अलावा कुछ थोड़ी सी अमाउंट में अगर बोला जाए तो ज़्यादा नहीं, कार्बोहाइड्रेट्स और glycogen भी पाए जाते हैं स्मॉलर अमाउंट में। ठीक है, तो स्मॉलर अमाउंट में ये पाए जाते हैं, लेकिन मेन जो कंपोनेंट है इसके वो क्या है? प्रोटीन्स और लिपिड्स। ठीक है, अब देखिए, it is not made in oocyte, यानी ये oocyte में नहीं बनता है। ये बनता कहाँ पर है? लीवर में। ये मैंने आपको पहले भी बताया था। इसकी फॉर्मेशन कहाँ पे होती है? लीवर में होती है, और उसके बाद ये ट्रांसफ़र कर दिया जाता है ब्लड के द्वारा ओवरीज में, क्योंकि ओवरीज में इसकी फॉर्मेशन नहीं होती है। फॉर्मेशन पहले लीवर में होगी और उसके बाद ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा ओवरीज में। और लेकिन इंसेक्ट में ऐसा देखा गया है, इंसेक्ट में क्या है, इसकी फॉर्मेशन जो होती है वो मिडगट रीजन होता है इंटेस्टाइन का, वहाँ पर होती है, फिर इसको वापस ओवरीज में ट्रांसफ़र कर दिया जाता है। तो केवल इंसेक्ट की बात करें तो इंसेक्ट में तो लीवर में नहीं होती है, वहाँ पे इंटेस्टाइन में होती है। और अदर एनिमल्स की बात की जाए जिनमें yolk की फॉर्मेशन होती है वो लीवर में होती है। तो आगे चल के देखते हैं इसकी फॉर्मेशन होती कैसे, प्रोसेस जान लेते हैं किस तरीके से ये फॉर्मेशन होती है। तो देखिए, सबसे पहले तो लीवर के कुछ सेल्स होते हैं। मान लीजिए लीवर में सेल्स जो होते हैं उनको हेपेटोसाइट्स बोला जाता है, ये हमें पता है। हेपेटोसाइट्स जो सेल्स हैं, और हमें किसकी ज़रूरत है? ओवरीज की ज़रूरत है। ओवरीज में जो फॉलिकल सेल्स हैं उनकी। तो हेपेटोसाइट्स में क्या होता है, न्यूक्लियस के अंदर हमें पता है न्यूक्लियस में जीन्स पाए जाते हैं कुछ जो प्रोटीन की फॉर्मेशन करते हैं। फिर न्यूक्लियस से ईआर बन जाता है, ईआर से गोल्जी बन जाती है, और कुछ माइटोकॉन्ड्रिया भी रहते हैं एक सेल्स में। नॉर्मल सेल्स की बात करें हम, यूकैरियोटिक सेल्स की। और ओवरीज की बात करें तो ओवरीज में फॉलिकल सेल था, ये फॉलिकल सेल है, इसके बारे में आपको लास्ट लेक्चर में बता दिया था। तो होता क्या है, इसके लिए स्टिमुलस की ज़रूरत पड़ती है। ये होता कब है, कौन सी स्टेज में होता है ये? जब फीमेल की बात कर रहे हैं, फीमेल में जब प्यूबर्टी का टाइम आता है, 12th as में बता रहे हैं, 12th as में, तब हाइपोथैलेमस से हार्मोन सिक्रेट होते हैं, पिट्यूटरी ग्लैंड से फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन्स। क्यों होता है ये? Gonadotropin releasing hormone pituitary gland को स्टिमुलस सेंड करता है और वो stimulus follicle stimulating hormone secrete करता है। फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन से क्या होता है, फॉलिकल या सेल जो होते हैं उनको ये स्टिमुलस ट्रांसफ़र हो जाता है और फिर वहाँ से ईस्ट्रोजन की फॉर्मेशन होती है। ईस्ट्रोजन क्या है? एक हार्मोन है। ईस्ट्रोजन हार्मोन से क्या होता है, ईस्ट्रोजन में भी ईस्ट्राडायोल हार्मोन्स जो होता है, ईस्ट्रोजन की भी तीन फॉर्म होती है, जिसमें से ईस्ट्राडायोल की फॉर्म जो होती है वो रिसेप्टर का काम करता है ईस्ट्रोजन। और ये ईस्ट्रोजन रिसेप्टर जो है वो जो जीन है विटेलोजेनिन जीन, उस पे जाके अटैक करती है। तो होता क्या है, जब प्यूबर्टी की एज आती है तो follicle stimulating hormone follicle cell पे फॉलिकल सेल को स्टिमुलस सेंड करता है, जिससे क्या होता है, ईस्ट्रोजन की फॉर्मेशन होती है, ईस्ट्रोजन हार्मोन की। वो हार्मोन रिसेप्टर का काम करता है किसके लिए, जीन के लिए। वाइटेलोजेनिन जीन जो है उसके लिए काम करता है, और वाइटेलोजेनिन जीन जो है वो प्रोटीन की फॉर्मेशन करने लगती है। अब हमें पता है कि सेंट्रल डॉगमा के बारे में हम पढ़ चुके हैं। किसी एक न्यूक्लियस में क्या होता है, ट्रांसक्रिप्शन होता है और ट्रांसलेशन होता है, तब प्रोटीन की फॉर्मेशन होती है। तो जीन में सबसे पहले क्या बनेगा, ट्रांसक्रिप्शन से mRNA की फॉर्मेशन हो जाएगी न्यूक्लियस के अंदर। फिर क्या होगा, ये mRNA transfer हो जाएगा साइटोप्लाज्म में, और यहाँ पर ये mRNA ribosome के द्वारा ट्रांसलेट होगा। जो mRNA है वो ट्रांसलेट होगा और ट्रांसलेट होकर पॉलीपेप्टाइड की फॉर्मेशन करेगा। पॉलीपेप्टाइड ER में जाएंगे, ठीक है। ER में जाने के बाद ये पैक होने लगेंगे वेसिकल्स में, और इनको पैक कौन करेगा, गोल्जी बॉडी। तो इस तरीके से ये प्रोटीन्स की फॉर्मेशन होती है। कौन सी प्रोटीन? प्रोटीन वेसिकल वाइटेलोजेनिन। जो फॉर्मेशन कौन करता है, ये जीन फॉर्मेशन करती है। हम जो हिपैटोसाइट्स की बात करें, हिपैटोसाइट्स के अंदर, सेल्स के अंदर ये क्रोमोसोम्स होते हैं, उनके अंदर जीन्स होती है, वो जीन फॉर्मेशन करती है इस प्रोटीन का। तो यहाँ से ये प्रोटीन आ जाती है। और दूसरी बात, कुछ फैट की फॉर्मेशन होती है, वो होती है माइटोकॉन्ड्रिया में। माइटोकॉन्ड्रिया में एसिटाइल कोएंजाइम ए के द्वारा आपने साइकिल पढ़ी होगी, तो इसमें जो क्रेब साइकिल होती है उसके द्वारा ये फॉर्मेशन होती है फैट की, और फैट की फॉर्मेशन एसिटाइल कोएंजाइम ए के द्वारा होती है। फिर ये दोनों मिक्स हो जाते हैं, एक तो लिपिड आ गया और फैट आ गया, और ये फिर हेपेटोसाइट सेल से चले जाते हैं कहाँ पे, ब्लड स्ट्रीम में। अब ब्लड स्ट्रीम के द्वारा ये ट्रांसफ़र हो जाएंगे, ओवरीज में चले जाएंगे। ओवरीज में जाने के बाद ओवरीज में भी कैसे जाएंगे, ब्लड वेसल्स पाई जाएंगे। यहाँ पे बहुत सारी ब्लड वेसल्स होंगी, जो ब्लड वेसल एंटर करा देंगी किसको, जो योक का जो मटेरियल है। योक में क्या बताया था मैंने, प्रोटीन बताई थी और फैट बताया था, ये पाए जाते हैं। तो प्रोटीन और फैट की जो ड्रॉपलेट्स हैं, ये ड्रॉपलेट्स ट्रांसफ़र हो जाएंगी किसमें, ओवरीज में। किसके द्वारा, ब्लड स्ट्रीम में, ब्लड वेसल्स जो पाए जाते हैं उसके द्वारा। फिर क्या होगा, ये ट्रांसफ़र हो जाएंगे ओवरीज में, और ओवरीज में ट्रांसफ़र होने के बाद फॉलिकल सेल्स जो हैं वो इनको पिनोसाइटोसिस की प्रोसेस के द्वारा अपने अंदर इंसर्ट कर लेंगे। कौन सी प्रोसेस, पिनोसाइटोसिस, ठीक है। तो इस तरीके से ये फॉर्मेशन होती है। अब इसमें ये जानना बहुत ज़रूरी है कि प्रोटीन जो फॉर्म होती है वो सॉलिड फॉर्म होती है, तो उसको पहले तो लिक्विड फॉर्म में, यानी कि उसको डिज़ोल्व करने के लिए डिज़ोल्व फॉर्म में चेंज किया जाता है।
तो पार्सली डिसॉल्व फॉर्म है ये, पार्सली फॉस्फोराइलेटेड फॉस्फाइटिन, यानी प्रोटीन की बात करें, फॉस्फाइटिन नाम की प्रोटीन जो होती है जो डिसॉल्व फॉर्म में होती है उसको चेंज कर दिया जाता है अनडिसॉल्व फॉर्म में, यानी सॉलिड फॉर्म में चेंज कर दिया जाता है, तभी तो वो योक बन के रह पाएगा। अगर वो डिसॉल्व फॉर्म में रहेगा तो फिर वो फिर निकल जाएगा उस साइड से बाहर, इसलिए इसको डिसॉल्व फॉर्म से चेंज कर दिया जाता है अनडिसॉल्व फॉर्म में। वो कैसे होता है? बाई प्रोटीन काइनेज एंजाइम के द्वारा होता है, और ये प्रोसेस माइटोकॉन्ड्रिया में होती है। माइटोकॉन्ड्रिया भी कहाँ पर? oocyte के फॉलिकल सेल के माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर ये फॉर्मेशन होती है, और उसके बाद ये सॉलिड फॉर्म में प्रोटीन और लिपिड्स जो है उनको रख लिया जाता है, एक्यूमुलेट कर लिया जाता है। तो इस तरीके से ये प्रोसेस होती है, क्योंकि इनको डिसॉल्व होके ब्लड स्ट्रीम से ये तभी जा सकते हैं जब ये डिसॉल्व फॉर्म में होंगे। तो पहले तो डिसॉल्व फॉर्म में होते हैं और फिर उनको स्टोर करके रखना है, तो डिसॉल्व फॉर्म में तो रख नहीं सकते स्टोर करके, इसलिए उनको चेंज करना है किस फॉर्म में? सॉलिड फॉर्म में। तो ये माइटोकॉन्ड्रिया वर्क करता है इसको चेंज करने में। तो इस तरीके से ये योक की फॉर्मेशन हो जाती है और योक स्टोर करके रख लिया जाता है कहाँ पर? फॉलिकल सेल्स के अंदर। ये जो फॉलिकल सेल्स हैं, फॉलिकल सेल्स के अंदर पहले पहुंचाया जाता है पिनोसाइटोसिस के द्वारा, और फॉलिकल सेल्स से ही कहाँ पहुंचा दिया जाएगा? जो प्राइमरी oocyte की फॉर्मेशन हुई थी। ये क्या था हमारा? प्राइमरी oocyte था, ओवरी में जो प्रोसेस चल रही थी उसी की बात कर रहे हैं आगे, ठीक है। oogenesis की जो प्रोसेस चल रही थी उसी पे ही हैं हम अभी। वहीं पर जो प्राइमरी oocyte था उसमें इस तरीके से प्रोटीन और लिपिड्स को ट्रांसफ़र कर दिया जाता है, कहाँ से? लीवर के सेल से। तो इस तरीके से योक की फॉर्मेशन हो जाती है और स्टोर कर लिया जाता है। अब देखिए इस डायग्राम में दिखाया गया है ओवरीज में ब्लड वेसल्स हैं, ये देखिए ब्लड वेसल्स यहाँ पे आपको दिखाई दे रहे हैं। इन ब्लड वेसल्स के द्वारा ट्रांसफ़र होता है और ब्लड वेसल से कहाँ चला जाता है? फॉलिकल सेल्स में। क्या पहुँचेगा? प्रोटीन्स और लिपिड के फॉर्म में होता है और थोड़ा बहुत कार्बोहाइड्रेट्स और आपको बताया था मैंने ग्लाइकोजन्स वगैरह पाई जाती हैं। तो इसमें ट्रांसफ़र हो जाता है और फिर ये oocyte में पहुंचा दिया जाता है और oocyte के अंदर फिर ये स्टोर हो जाता है। जब ये मैंने बताया था आपको ओवुलेशन हो जाती है तो ओवुलेशन में ये योक यहाँ पे पहुंच चुका होता है। फिर अब टाइप्स के बारे में जान लेते हैं। योक जो है वो दो टाइप्स का होता है, एक जिसमें प्रोटीन पाया जाता है ज़्यादा अमाउंट में तो प्रोटीन्स टाइप का हो जाएगा, और जिसमें फैट ज़्यादा पाया जाता है तो वो फैट टाइप का। देखिए कंसंट्रेशन की बात करते हैं। कंसंट्रेशन अगर प्रोटीन की ज़्यादा है कितनी है यहाँ पे 45% प्रोटीन और लिपिड कितनी है 25%, तो ये प्रोटीन योक कहलाया जाएगा। वहीं पे अगर कंसंट्रेशन 32% फैट की है, यानी फैट की ज़्यादा है और प्रोटीन की कम है, तो ये फैटी योक कहलाया जाएगा। अब ये किस में पाया जाता है? जो इन्वर्टिब्रेट्स होते हैं या लोअर कॉर्डेट्स की बात करें, एम्फीऑक्सस और एम्फीबियंस, उनमें प्रोटीन योक पाया जाता है। बाकी कॉर्डेट्स की बात करें अगर, बोनी फिशेस, रेप्टाइल्स एंड बर्ड्स की, तो उसमें फैटी योक्स पाया जाता है। और मैमल्स में बात करें तो मैमल्स में तो योक पाया नहीं जाता है, सभी मैमल्स की बात नहीं करेंगे, ह्यूमंस की बात करें अगर तो, क्योंकि इनमें क्या होता है, डेवलपमेंट इंटरनल होता है, एक्सटर्नल नहीं होता है, इसलिए इनमें योक की फॉर्मेशन नहीं होती है, इनके एग में योक नहीं पाया जाता है। कहाँ तक पाया जाता है? रेप्टाइल्स, बर्ड्स तक, मैमल्स में भी नहीं पाया जाएगा। योक जो है वो अब दो तरह का होता है। पहले तो हमने बताया था टाइप्स कितने होते हैं, अब उसमें भी उसके अंदर अगर किस तरीके से जो पाया जाता है मैटर, उसके हिसाब से बात करें अगर मटेरियल जो पाया जाता है तो दो तरीके का होता है। एक तो ग्रैन्युलर योक होता है। इसमें क्या होता है, साइटोप्लाज्म के अंदर जो योक प्रेजेंट होता है वो छोटे छोटे ग्रैन्यूल्स के फॉर्म में प्रेजेंट होता है, और वो जो ग्रैन्यूल्स होते हैं वो हर जगह यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट होते हैं, कहीं पर भी कम या ज़्यादा नहीं होते हैं, सारे के सारे कैसे होते हैं, यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड होते हैं साइटोप्लाज्म में। तो इस तरह के योक को क्या बोला जाता है, ग्रैन्युलर योक। ठीक है, अब ये उन एग्स में पाया जाएगा जो ओलिगोलेसिथल या आइसोलेसिथल एग कहलाए जाते हैं, यानी यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट होता है इनमें साइटोप्लाज्म, और उसी साइटोप्लाज्म के अंदर योक प्रेजेंट हो जाता है ग्रैन्युलर फॉर्म में, यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है। ये इन्वर्टिब्रेट्स और लोअर कॉर्डेट्स में पाया जाता है, जो पहले बताया था आपको, प्रोटीन योक जो बताया था वही एग्जाम्पल है। देखिए इस तरीके का होता है, इसमें ये योक के ग्रैन्यूल्स आपको दिखाई दे रहे होंगे, ये हर जगह यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है, कहीं पर ना लो है ना हाई है, हर जगह यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट है। तो इस तरीके का योक होता है वो ग्रैनुलर योक कहलाया जाता है। नेक्स्ट है योक प्लेटलेट्स। तो इसमें क्या होता है, इसमें प्लेटलेट्स की फॉर्मेशन हो जाती है। जो ग्रैन्यूल्स होते हैं वो प्लेटलेट्स बना देते हैं। देखिए यहाँ पर एक प्लेटलेट्स बन चुका है और उसके ऊपर एक दूसरा प्लेटलेट्स बन चुका है। तो इस तरीके से ये अलग अलग जो है डिस्क लाइक स्ट्रक्चर बना देते हैं। ये तो हैवी प्लेटलेट्स बनाए नीचे और ऊपर जो बना हुआ है वो लाइट प्लेटलेट्स बना हुआ है। तो इस तरीके से योक जब प्रेजेंट होता है तो उनको क्या बोला जाता है, योक प्लेटलेट्स। ठीक है, अब ये किसमें पाया जाता है, ये vertebrates, cartilaginous fish, bony fish, amphibians, reptiles and bird, यानी कि फैटी योक की बात करें तो दो तरीके के योक थे, तो प्रोटीन योक और दूसरे फैटी योक। तो फर्स्ट वाले जो प्रोटीन योक है वो ग्रैनुलर फॉर्म में होते हैं और फैटी योक किस तरह के फॉर्म में होते हैं, योक प्लेटलेट्स के फॉर्म में होते हैं। ठीक है, इसके आगे देखिए Platelets are formed of two different types of proteinaceous substances. अब इसमें दो तरीके के सब्सटेंस होते हैं एम्फीबियन की बात करें अगर तो, एक तो फॉस्फाइटिन और दूसरा लाइपोविटलिन। फॉस्फाइटिन जो होता है उसमें प्रोटीन ज़्यादा फॉस्फोराइलेटेड होता है, हाईली फॉस्फोराइलेटेड होता है प्रोटीन, तो उसको फॉस्फाइटिन बोला जाता है, यानी इसमें प्रोटीन ज़्यादा होगा। और दूसरा जो होता है लाइपोविटलिन, उसमें दोनों बराबर अमाउंट में होते हैं। क्या क्या होता है, प्रोटीन भी उतना ही होता है और लिपिड भी उतना ही होता है। तो ये दो अलग तरीके की फॉर्म है, ये योग की फॉर्म है अलग तरीके की, ये पाई गई हैं। एक तो फॉस्फाइटिन है और दूसरा लाइपोविटलिन है। फॉस्फाइटिन में प्रोटीन ही प्रोटीन होती है, लिपिड कम होता है, और लाइपोविटलिन में दोनों होते हैं, प्रोटीन्स भी होती है और लिपिड भी होता है। तो ये अलग अलग फॉर्म में बोली जाती हैं। अब फंक्शन देख लेते हैं, फंक्शन क्या होते हैं योग के। तो योग का सबसे पहला फंक्शन जो है कि वो nutrition प्रोवाइड कराता है, ये तो हम जानते ही हैं कि बनी क्यों रहा है, ताकि nutrition मिले और जो embryo डेवलप होगा आगे उसको डेवलप होने में हेल्प मिले, इसलिए इसको nutrition प्रोवाइड कराने के लिए योग की फॉर्मेशन की जाती है। उनमें ज़्यादातर होती है जो जिनमें डेवलपमेंट एक्सटर्नल होता है, ठीक है। जिनमें इंटरनल डेवलपमेंट होता है उनमें तो प्लेसेंटा के द्वारा ट्रांसफ़र हो जाता है nutrition, तो ज़रूरत नहीं है योग की। तो योग की फॉर्मेशन किस में होती है, डेवलपमेंट जिनमें एक्सटर्नल होता है, बॉडी के बाहर होता है, उनके लिए ज़रूरत है, ठीक है। दूसरी बात, योग से ही आगे सारे डेवलपमेंट की प्रोसेस चलती हैं। एग का साइज डिपेंड करता है योग पे, क्लीवेज के पैटर्न डिपेंड करते हैं योग पे। आगे चल के जो क्लीवेज होंगे वो योग के हिसाब से होंगे, जितना योग होगा उस हिसाब से अलग अलग तरीके के क्लीवेज होते हैं। फिर साइटोप्लाज्म भी किसी में कम किसी में ज़्यादा वो पाया जाता है, वो योग की वजह से पाया जाता है। योग कितना है उसी हिसाब से साइटोप्लाज्म रह जाता है। उसके बाद मॉर्फोजेनिक मूवमेंट, ये आपको आगे बता देंगे। मॉर्फोजेनिक मूवमेंट जो होता है वो सेल का अरेंजमेंट होता है, किस सेल को कहाँ पर जाके क्या बनना है आगे फ्यूचर में, वो मॉर्फोजेनिक मूवमेंट कहलाया जाता है, ठीक है। ये जो एग होता है, एग में जो सेल्स होते हैं बहुत सारे क्लीवेज के द्वारा बनते हैं, वो सेल्स में फेट होता है एक तरीके से, उनका फेट पहले से डिसाइड होता है या आगे चल के चेंज हो जाता है। तो इस तरीके की जो फॉर्मेशन होती है मॉर्फोजेनिक मूवमेंट कहलाई जाती है, यानी सेल्स का मूवमेंट होना उनके हिसाब से कि आगे चल के वो कौन सा फेट तैयार हो जाएगा, फ्यूचर में क्या बनेगा और डेवलपमेंट किस तरीके से होना है, वो सारा का सारा डिपेंड करता है किस पे, योग पे। तो इसलिए योग की प्रोसेस काफ़ी इम्पोर्टेंट प्रोसेस है, इससे पढ़ना काफ़ी इम्पोर्टेंट है, क्योंकि आगे चल के जितना भी हम पढ़ेंगे cleavage, blastulation, gastrulation, morphogenic movement और डेवलपमेंट टाइप्स, ये सारे के सारे डिपेंड करेंगे योग पे। इसलिए योग के बारे में स्टडी करना बहुत इंपॉर्टेंट था। तो आज के हमारे लेक्चर में हमने इतना ही पढ़ा।
अगले नेक्स्ट लेक्चर में हम आपको टाइप्स बताएंगे कि योक के हिसाब से बताएंगे आपको कि टाइप्स एग में कितने टाइप्स के एग होते हैं, ठीक है, और वो सारे के सारे किस पे डिपेंड करेंगे, योक पे डिपेंड करेंगे। तो मिलते हैं हम आपको अगले नेक्स्ट लेक्चर में। आज के लिए बस इतना ही। Thank you.